दोस्तों, अब मैं आगे जो बात करने जा रहा हूं, ये बात बहुत ही सावधानी से अपने मुंह पर लगाम कस के करने जा रहा हूं, क्योंकि मैं अच्छे से जानता हूं कि यह बात करने के लिए मेरे ऊपर एफआईआर कटवा के मुझे कई रातों के लिए जेल में भी डाला जा सकता है। जैसा कि हमारे देश में एक बहुत ही आम बात हो चुकी है आजकल, सोशल मीडिया पर कुछ भी बोलने के लिए लोगों को कई कई रातों के लिए किसी भी राज्य की जेल में डाल दिया जाता है और ऐसा मेरे साथ भी ये बात करने के लिए हो सकता है। नमस्कार, जय मां भारती। दोस्तों, यदि पाकिस्तान को पाकिस्तान ना कहकर भसूड़िस्तान कहा जाए तो ये बिल्कुल भी गलत नहीं होगा। नित नई भसूड़ियों वाले इस देश में एक हफ्ते में जितनी भसूड़ियां हो जाती हैं उतनी भसूड़ियां तो मेरे ख्याल से के आर के और राखी सावंत ने अपने पूरे जीवन में भी नहीं की होंगी। नित नई भसूड़ियों वाले इस देश पाकिस्तान में अब एक और नई भसूड़ी खड़ी हो गई है और इस बार हुई इस भसूड़ी के केंद्र पर हैं पाकिस्तान के ISI chief lieutenant general Faiz Hameed. और यह भसूड़ी भानुमति के जिस पिटारे में से निकली है उस पिटारे को खोलने का काम किया है पाकिस्तान के जाने माने दिग्गज पत्रकार हामिद मीर ने। हामिद मीर ने ISI Chief और जनरल रानी की जिस कहानी की तरफ इशारा किया है, आप में से कुछ लोग उस कहानी को जानते होंगे, कुछ नहीं जानते होंगे, लेकिन मुझे पूरा विश्वास है कि आप में से ज्यादातर लोग ये बात नहीं जानते होंगे कि इस कहानी से भारत के एक बहुत बड़े दिग्गज नेता का सीधा सीधा संबंध है। एक ऐसे नेता जो हमारे देश के एक बहुत बड़े राज्य के तत्कालीन मुख्यमंत्री भी हैं। ISI Chief, उसकी पत्नी और इस तीसरी औरत की ये कहानी आखिर क्या है, वो भारतीय नेता कौन है और इस कहानी के साथ वो कैसे जुड़े हुए हैं, जानेंगे आज के पॉडकास्ट में। वैसे तो हामिद मीर ने बहुत सारी बातें कही, अपनी आर्मी की पैंट उतारने में, सलवार उतारने में कोई भी कमी नहीं छोड़ी, लेकिन एक बात जिससे सबसे बड़ा विवाद खड़ा हुआ, जिसकी वजह से हामिद मीर की जियो टीवी से नौकरी चली गई, जंग अखबार में उनका कॉलम छपना भी बंद हो गया, वो बात क्या है जरा पहले वो सुन लीजिए।
कि किसकी बीवी ने किसको क्यों गोली मारी और उसके पीछे कौन जनरल रानी थी। समझ आ गई है ना मैं क्या कह रहा हूं? अब अगर आइंदा किसी सहाबी के घर में घुस के तुमने उस पर तशद्दुद किया, हम बताएंगे कि तुम्हें तुम्हारी बीवी ने गोली क्यों मारी। बस इतना ही बताना था। Thank you very much.
तो दोस्तों, जैसा आपने सुना, हामिद मीर ने कहा कि हम सबको बता देंगे कि भाई किस जनरल की बीवी ने किसको गोली मारी, और यही वो बात है जिसकी वजह से पाकिस्तान में बहुत बड़ा विवाद खड़ा हो चुका है और हामिद मीर की अपने चैनल से नौकरी भी चली गई है और उनको धमकियां भी आ रही हैं दिन रात, उनको और उनके परिवार को धमकियां आ रही हैं, क्योंकि ये जनरल कोई और नहीं बल्कि आईएसआई के वर्तमान चीफ फैज हमीद हैं। बात है कुछ साल पहले की, जब फैज हमीद आईएसआई के चीफ नहीं बल्कि डेप्यूटी चीफ हुआ करते थे, यानी कि आईएसआई के सेकंड इन कमांड। जिस दिन की यह घटना है, कुछ न्यूज रिपोर्ट्स में यह लिखा गया है कि उस दिन फैज हमीद अपनी पत्नी के साथ अपने फार्म हाउस पर थे, तो कुछ न्यूज रिपोर्ट्स में यह लिखा गया है कि वो अपनी पत्नी के साथ अपने घर पर थे।
जो भी हो, वो ऑफिस में नहीं थे, अपने घर पर अपनी पत्नी के साथ समय स्पेंड कर रहे थे। तो आईएसआई के डेप्यूटी चीफ फैज हमीद साहब अपनी पत्नी के साथ अपने घर पर समय स्पेंड कर रहे थे कि तभी उनकी पत्नी ने कहा कि उनको शॉपिंग करने जाना है। जनरल साहब ने कहा, कोई बात नहीं बेगम, आप शॉपिंग करने जाओ, मैं तब तक टीवी देख लूंगा। तो बेगम साहिबा अपनी लाल बत्ती की गाड़ी में बैठी और शॉपिंग करने चली गई। अब ये जनरल साहब की बेगम थी और जनरल साहब को पता था कि उनकी बेगम जब भी शॉपिंग करने जाती हैं तो कितनी देर लगाती हैं, कम से कम तीन चार घंटे तो लगाती ही हैं। इसलिए जनरल साहब के दिमाग में बहुत ही अच्छा ब्राइट आइडिया आया, उनके दिमाग का बल्ब जल गया। अपनी बेगम के घर से बाहर निकलते ही जनरल साहब ने अपना फोन उठा के अपनी गर्लफ्रेंड का नंबर मिलाया और उससे कहा,
डैडी मम्मी है नहीं घर पे, पिछले कमरे में घुस के कुछ तो करेंगे छुप के मिल जरा।
गर्लफ्रेंड ने कहा, कोई बात नहीं जानू जनरल, आप मेरे को लेने के लिए गाड़ी भेज दीजिए। जनरल साहब ने एक और लाल बत्ती की गाड़ी गर्लफ्रेंड को लेने के लिए भेज दी और वो लाल बत्ती की गाड़ी सारी रेड लाइट तोड़ते हुए कुछ देर में जनरल साहब के यहाँ पहुंच गई। गर्लफ्रेंड आ गई और दोनों पिछले कमरे में चले गए। अब जनरल साहब और उनकी गर्लफ्रेंड एक दूसरे के गले में हाथ डाल के पिछले कमरे में चले तो गए, लेकिन आज थोड़ी सी गड़बड़ हो गई। जनरल साहब की बेगम आज कितनी देर शॉपिंग करेंगी, शॉपिंग करने में कितनी देर लगाएंगी, ये कैलकुलेशन करने में जनरल साहब थोड़ी सी मात खा गए। उनका एस्टिमेट थोड़ा सा गलत हो गया। तीन चार घंटे की जगह जनरल साहब की बेगम साहिबा आज डेढ़ दो घंटे में अपनी शॉपिंग खत्म करके वापस आ गई। आज मैडम को ज्यादा सामान नहीं खरीदना होगा, केवल तीन चार लाख रुपए के ही कपड़े खरीदे होंगे, इसलिए जल्दी वापस आ गई। जल्दी वापस आ गई। उन्होंने घर में देखा तो भैया जनरल साहब कहीं भी नहीं है, टीवी चल रहा है। वो सारे कमरे ढूंढते ढूंढते उस पीछे वाले कमरे में पहुंची तो उन्होंने देखा कि जनरल साहब की जो यूनिफॉर्म है नीचे पड़ी हुई है जमीन पे, तमगों से सजी हुई यूनिफॉर्म नीचे जमीन पे पड़ी हुई है और जनरल साहब पुशअप मार रहे हैं। बस प्रॉब्लम इतनी सी थी कि वो पुशअप जमीन के ऊपर नहीं बल्कि अपनी गर्लफ्रेंड के ऊपर मार रहे थे। अब अपने जनरल पति को एक दूसरी औरत के साथ बिस्तर में देख बेगम साहिबा का खून खौलने लगा। वो सीधा उस कमरे में गई जहां जनरल साहब अपनी सर्विस रिवॉल्वर रखते थे। अलमारी खोली, रिवॉल्वर निकाली, वापस उस कमरे में आई और जनरल साहब की दिशा में एक राउंड फायर कर दिया। लेकिन इस समय तक जनरल साहब अपना कच्छा पहनते हुए भागने की कोशिश कर रहे थे, इसलिए गोली उनको लगी तो सही, लेकिन लगी उनके पिछवाड़े में, यानी के नितंब में। अब इधर जनरल साहब के पिछवाड़े में गोली लगी और वो दर्द के मारे जोर जोर से चिल्लाने लगे। उनकी गर्लफ्रेंड डर के मारे जोर जोर से चिल्लाने लगी। गोली की आवाज सुनते ही उनके घर के बाहर जो भी फौजी गार्ड्स मौजूद थे, सिक्योरिटी पे तैनात थे, वो सभी कमरे के अंदर आए। उन्होंने देखा कि भैया उनके जनरल साहब नग्न अवस्था में खून में लथपथ नीचे फर्श पे पड़े हुए हैं। तो उन्होंने तुरंत अपने सीनियर्स को फोन घुमा दिया और जनरल साहब को हॉस्पिटल ले जाया गया। क्योंकि आईएसआई के डेप्यूटी चीफ थे, इसलिए सख्त निर्देश दे दिए गए सब लोगों को कि इस बारे में कोई बात नहीं करेगा। यदि किसी ने अपना मुंह खोला तो उसकी जबान हमेशा हमेशा के लिए बंद कर दी जाएगी। अब आप सब जानते ही हैं कि पाकिस्तान में यदि आर्मी और आईएसआई ना चाहे तो कोई भी खबर मीडिया में आ ही नहीं सकती और इस खबर के साथ भी यही किया जाता है। ये इस घटना में जितने भी लोग शामिल थे उन सबको धमका दिया जाता है कि बात लीक नहीं होनी चाहिए, लेकिन फिर भी ऐसी बातें आखिर छिपती कहां हैं।
जब गोली चलती है तो उसकी आवाज दूर दूर तक जाती है, लोग सुन ही लेते हैं, लोगों तक पहुंच ही जाती है। और इस घटना में भी ऐसा ही होता है, मीडिया के कुछ लोगों तक यह खबर पहुंच जाती है, लेकिन क्योंकि आईएसआई और पाकिस्तान आर्मी ने फतवा जारी किया हुआ था, इसलिए मीडिया के किसी भी आदमी में इतनी हिम्मत नहीं होती कि अपने अखबार में इस खबर को छाप दे, अपने न्यूज चैनल के ऊपर चला दें। और छापते भी तो क्या छापते, क्या आईएसआई के डेप्यूटी चीफ को उसी की पत्नी ने गोली मार दी, और गोली लगी तो कहां लगी, पिछवाड़े में लगी, और क्यों चलाई गोली, ये सब बातें आखिर कौन छाप सकता था अपने आईएसआई के डेप्यूटी चीफ के बारे में। इसलिए खबर दबा दी गई, ये खबर दब गई। लेकिन इतने साल बाद अब हामिद मीर ने इस खबर को एक बार फिर से बाहर निकाल दिया, इसको भानुमति के पिटारे से बाहर निकाल दिया, अंग्रेजी में जिसको कहते हैं कि cat is out of the bag. तो दोस्तों ये कहानी तो आपने सुन ली कि वो जनरल कौन था और उसकी बीवी ने किसको गोली मारी, लेकिन एक सवाल जो अभी भी रह जाता है वो ये कि जनरल साहब जो थे फैज हमीद, इनकी गर्लफ्रेंड का नाम क्या था, वो गर्लफ्रेंड कौन थी? तो दोस्तों फैज हमीद की वो गर्लफ्रेंड है अरूसा आलम। ये अरूसा आलम कोई और नहीं बल्कि जनरल रानी की बेटी हैं। ये जनरल रानी नाम भी आपने सुना होगा, जनरल रानी जिनका असली नाम है अकलीम अख्तर। अकलीम अख्तर याह्या खान की मिस्ट्रेस यानी कि रखैल हुआ करती थी। ये याह्या खान की बहुत ज्यादा करीबी मानी जाती थी और इनको जनरल रानी नाम इसीलिए दिया गया था क्योंकि ये याह्या खान की बहुत ज्यादा करीबी थी और याह्या खान इनसे पूछे बिना अपना कोई भी निर्णय नहीं लिया करते थे। नाइनटीन सेवेंटीज में इनको पाकिस्तान की सबसे पावरफुल औरत नहीं बल्कि सबसे पावरफुल व्यक्ति माना जाता था, कहा जाता था। तो इसी जनरल रानी की ये बेटी है अरूसा आलम, जो फैज हमीद की गर्लफ्रेंड हुआ करती थी। फैज हमीद की नहीं, पाकिस्तान आर्मी के आईएसआई के कई सारे जनरल्स के साथ उनके संबंध रहे हैं। और उस दिन ये फैज हमीद के साथ बिस्तर में थी जब फैज हमीद की वाइफ ने उनको पकड़ लिया था और गोली चला दी थी। और यही वो अरूसा आलम है जिनके भारत के एक बहुत बड़े दिग्गज नेता के साथ भी संबंध हैं। दोस्तों जनरल रानी की ये बेटी अरूसा आलम, जिसके पाकिस्तान आर्मी और आईएसआई के कई सारे जनरल्स के साथ घनिष्ठ संबंध माने जाते हैं, जिसका इन जनरलों के साथ रोज का उठना बैठना है, यही अरूसा आलम हमारे पंजाब के जो मुख्यमंत्री हैं, कांग्रेस के नेता हैं कैप्टन अमरिंदर सिंह, उनकी भी काफी घनिष्ठ मित्र मानी जाती हैं। इन दोनों के बीच में काफी घनिष्ठ संबंध माने जाते हैं। दोस्तों अब मैं आगे जो बात करने जा रहा हूं, ये बात बहुत ही सावधानी से अपने मुंह पर लगाम कस के करने जा रहा हूं, क्योंकि मैं अच्छे से जानता हूं कि यह बात करने के लिए मेरे ऊपर एफआईआर कटवा के मुझे कई रातों के लिए जेल में भी डाला जा सकता है, जैसा कि हमारे देश में एक बहुत ही आम बात हो चुकी है आजकल। सोशल मीडिया पर कुछ भी बोलने के लिए लोगों को कई कई रातों के लिए किसी भी राज्य की जेल में डाल दिया जाता है और ऐसा मेरे साथ भी ये बात करने के लिए हो सकता है। इसलिए दोस्तों अब मैं आगे जो आपको बताने जा रहा हूं उसमें मेरे व्यक्तिगत विचार, मेरी पर्सनल ओपिनियंस बिल्कुल भी नहीं होंगी, बल्कि हमारे देश की जो जानी मानी न्यूज वेबसाइट्स हैं, जिनको कि प्रतिष्ठित न्यूज वेबसाइट माना जाता है, उनकी न्यूज रिपोर्ट्स में जो बातें लिखी गई हैं वो बातें मैं सिर्फ और सिर्फ आपको बताऊंगा और बिल्कुल वर्बेटिम बताऊंगा। तो दोस्तों हमारे देश के एक बहुत ही सीनियर पत्रकार हैं सीमा मुस्तफा।
इन्होंने कैप्टन अमरिंदर सिंह और अरूसा आलम के रिश्तों पर द क्विंट में एक आर्टिकल लिखा और इस आर्टिकल की हेडलाइन थी the first lady of Punjab, captain Amarinder Singh muse Aroosa Alam. अपने इस आर्टिकल में सीमा मुस्तफ़ा लिखती हैं कि पाकिस्तान की अपनी विजिट के दौरान कैप्टन अमरिंदर सिंह अरूसा आलम से मिले थे और इसके बाद दोनों का अफेयर शुरू हो गया। इस दौरान कैप्टन अमरिंदर सिंह शादीशुदा थे और ये जो इन दोनों के बीच का अफेयर था किसी से ढका छुपा नहीं था और मीडिया में इसके ऊपर खूब बातें हुई थी। अपने इस आर्टिकल में सीमा मुस्तफ़ा अरूसा आलम को फर्स्ट लेडी ऑफ पंजाब बताती हैं, तो इससे आप अंदाजा लगा लीजिए कि उनके अनुसार कैप्टन अमरिंदर सिंह और अरूसा आलम के बीच के रिश्ते कितने घनिष्ठ हैं। अपने इस आर्टिकल में वो ये भी कहती हैं कि 2017 में अरूसा आलम पंजाब का जो मुख्यमंत्री निवास है, यानी कि कैप्टन अमरिंदर सिंह का जो ऑफिशियल रेजिडेंस है, उसी में रह रही थी। वो अपने आर्टिकल में यह भी कहती हैं कि एक ऐसे समय में जब नवजोत सिंह सिद्धू को सब बाजवा को गले लगाने के लिए गालियां दे रहे हैं, उनकी आलोचना कर रहे हैं, तो कैप्टन अमरिंदर सिंह की तरफ कोई उंगली क्यों नहीं उठा रहा? उनके तो एक पाकिस्तानी के साथ, और वो भी एक ऐसी पाकिस्तानी औरत के साथ घनिष्ठ संबंध हैं जो पाकिस्तान आर्मी और आईएसआई के जनरलों के साथ अपने संबंध रखने के लिए जानी जाती है, तो कैप्टन अमरिंदर सिंह की तरफ कोई उंगली क्यों नहीं उठा रहा? सीमा मुस्तफा अपने आर्टिकल में यह सवाल भी पूछती हैं। ऐसे एक इंडिया टुडे का भी आर्टिकल है जो 2018 में छिपा था और इसकी हेडलाइन है who is Aroosa Alam, Sidhu hug puts spotlight on Amarinder Singh lady friend. ये इस आर्टिकल की हेडलाइन है। इसी आर्टिकल के अनुसार आम आदमी पार्टी के नेता सुखपाल खेरा भी इस बात को लेकर कैप्टन अमरिंदर सिंह की काफी ज्यादा आलोचना कर चुके हैं और वो कहते हैं कि जो पाकिस्तानी औरत है अरूसा आलम, ये पंजाब के आधिकारिक मुख्यमंत्री निवास में रहती है। अगर आप इन दोनों के रिश्तों के बारे में और विस्तार से जानना चाहते हैं तो आपको कुछ ज्यादा नहीं करना, बस गूगल के ऊपर जाइए और टाइप कर दीजिए अरूसा आलम प्लस कैप्टन अमरिंदर सिंह। आपको कई सारे आर्टिकल्स मिल जाएंगे जो इन दोनों के रिश्तों के बारे में काफी विस्तार में बात करते हैं। दोस्तों, मैं अभी थोड़ी देर पहले फैज हमीद का मजाक बना रहा था कि उसके अरूसा आलम के साथ संबंध थे, दोनों एक साथ बिस्तर में थे, उसकी पत्नी ने उसे पकड़ लिया, गोली मार दी, गोली यहां लगी, गोली वहां लगी। लेकिन मैं किस मुंह से उसका मजाक उड़ा सकता हूं? आखिर हम किस मुंह से फैज हमीद का मजाक बना सकते हैं जब हमारे ही एक इतने बड़े नेता के अरूसा आलम के साथ संबंध हैं या फिर रहे हैं, जो भी बात है, और वो भी एक ऐसे नेता जिनको कांग्रेस के उन गिने चुने नेताओं में से एक माना जाता है जो आज भी राष्ट्रवादी हैं, प्रो इंडियन हैं, एक ऐसे नेता के अरूसा आलम के साथ संबंध है। पाकिस्तान की एक ऐसी औरत जो आईएसआई के काफी करीबी मानी जाती है, पाकिस्तान आर्मी की काफी करीबी मानी जाती है, उसके एक ऐसे नेता के साथ संबंध हैं जो नेता ही नहीं बल्कि पंजाब का मुख्यमंत्री है। दोस्तों, आपको क्या लगता है कि एक अरूसा तो दोस्तों आपको क्या लगता है कि अरूसा आलम जैसी एक पाकिस्तानी औरत के हमारे देश के इतने बड़े नेता के साथ, एक मुख्यमंत्री नेता के साथ संबंध होना देश की सिक्योरिटी के लिए क्या मायने रखता है, कितना घातक हो सकता है या कुछ भी मायने नहीं रखता? इस बारे में आप क्या सोचते हैं कमेंट्स में जरूर बताइएगा। यदि आपको वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, आपसे अनुरोध है। और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन भी जरूर दबाइएगा। जल्दी मिलेंगे एक और वीडियो के साथ। जय मां भारती, जय हिंद।